होली आ रही है होली सेलबरेट नहीं होगी कोटा यह रहा लखन देखा बहुत ही चोटा या रही है तो मैं सो हे गाइस वेलकम बाइक टू माइन आधर वीडियो मैं पहली पहली के साथ आप लोग को धेड़ सारा प्यार और हैपी ओ होली भगवान करें आप लोग स्वास्त र भमोपाई थे और जहां भमोपाई रहते हैं उनका कोई भी चीज रहता तो मुझे देखनें बड़ा इंट्रेस्ट आता है तो मैं बात करने वाली उनके ब्लॉग के बारे में तो चलिए आज का रिक्षने स्टार्ट करते हैं तो मैं ब्लॉग स्टार्ट हुआ तो जर लखनीत बोलते नजर आए कि हम लोग होली क्यों नहीं सेलिब्रेट करेंगे तो लखनीत का कहना था कि उनके दादा का देहांत हुए अभी एक साल नहीं हुआ जिसके वज़े से ना वो लोग होली मनाएं मनाएंगे ना दिवाली मनाएं थे और बहुत अच्छा लगता है क लोग अपनी कल्चर को मानते हैं हिंदु धर में कभी ऐसा हो जाता है परिवार में तो एक साल तक कोई भी चीज़े नहीं मनाएंगे और वहां पर बोलते नजर आए कि हम लोग जाएंगे बच्चे को गिप्स देंगे पिशकार देंगे कलर देंगे गुडाल देंगे ज़्यादा विश्वास करते हैं और वहीं पर बात करूंगी भम्मु जी का और पाई जी का बहुत अच्छा लगा मुझे एक चीज़ सब बोलते हैं कि नहीं वो लखनीत को प्यार नहीं करते लेकिन लखनीत को मैं सुरुज बोलते हूँ प्यार बहुत करते क्योंकि बच् चीज समय तक का लिख के रखे रहते थे कि हमारा बेटे का यह चीज है पेपर में चिपका के कटिंग जो भी रहता था और वो चीज देखके काफी अच्छा लगा उन लोगों को उन लोगों की मुँपे तमाचा जो बोलते थे कि नहीं वो लखन को प्यार नहीं करते अगर प हो जाता है तो हम लोग तिरुपती बाला जाकि अपना दोनों लोग मुंडन सिर्का करवा देंगे बाल लिकलवा देंगे सरका तो बहुत अच्छा लगा सुनके कि लोग कितना चाहते थे लखन आगे जाए तो लखन वही पैठे थे तर लखन बोले आप चाहते थे कि आप बैज संचे कुछ अचा करते हैनु माबाप का नाम होता है यह चिह काफी अच्छा देक कि मिला कि वा धने बच्चों का हर एक छोटा-ठोटा मूंड्त संहाल कि रखते हैं वभ बच्चों से बहुत ज्यादा कोई भी माबा बहुत ज्यादा प्यार करते हैं तो चलिए यह थी हमारी छोटी सी अपडेट अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कि वब बाई दूस्तों रखें अपने